हलो माई डियर किद्स, I hope you all are fine, today's maths topic is count and add, this is exercise 5 of your maths book page number 67 So my dear kids, let's start, count and add, आप देख सकते हैं first example, देखे हैं माई डियर किद्स, आपको यहां पर कोकी बोटल दिखाए देगी, हम इने count करते हैं, 1, 2, 3, 4, 5 यह पर 5 है और यहाँ पर है 1,2,3,4,4 है अब दिखिए दोनों के बीच में addition का sign है और यहाँ पर 5 bottles थी तो यहाँ पर 5 लिखा है और यहाँ पर 4 bottles है तो यहाँ पर 4 लिखा है 5 में 4 को हमें add करना है अब यहां पर 5 है तो हम 5 lines ट्रॉध करेंगे 1,2,3,4,5 यहां पर 4 है तो हम 4 lines ट्रॉध करेंगे 1,2,3,4 addition का sign हैं हम add कर देंगे 5 में 4 को हम add करेंगे उसके लिए हम count करेंगे 1,2,3,4,5,6,7,8,9 तो हमारा answer आया 9 हमने 5 में 4 को जब एड किया तो हमारा आशर आया 9 इसे इस तरीके से भी देख सकते हैं आप 1 2 3 4 5 6 7 8 9 तो हमारा आशर आया 9 नेक्स एक्जम्पल दिखिए यहां पर आपको पपाया दिखाए देंगे अब देखिए यहां पर 1 2 3 4 4 पपाया है और यहां पर भी 1 2 3 4 4 पपाया है अब दिखिए 4 पपाया में 4 पपाया को हमें एड करना है आप देख सकते हैं एडिशन का साइन है यहां पर 4 है तो हम 4 ला 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 तो count करने पे total answer आया 8 तो हमारा answer है 8 इसे देखिए 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ऐसे count करने पे भी हमारा answer क्या आ रहा है? 8 ही आ रहा है आप इसे इस तरीके से भी देख सकते हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 next example देखिए यहां पर यहां पर capsicum है 1, 2, 3 यहां पर भी 1, 2, 3 यहां पर भी 3 capsicum है यहां पर भी 3 capsicum है आप दिखिए दोनों के बीच में addition का sign लगाया है 3 capsicum थी तो यहां पर 3 है यहां पर 3 capsicum है तो यहां पर भी 3 है अब हम add कर देंगे 3 में 3 को 3 है तो 3 lines draw करेंगे 1, 2, 3 और यहां पर भी 3 है तो हम 3 lines draw करेंगे 1,2,3 अब हम count करेंगे 1,2,3,4,5,6 6 हमारा answer आया है 3 में 3 को add करके हमारा total answer आया 6 अब देखिए इस तरीके से भी कर सकते हैं 1,2,3,4,5,6 तो total answer आया 6 अब देखिए next example यहां पर कुछ brinjal है यहां पर 1,2,3,4,4 brinjal है यहां पर 1,2,3,3 brinjal है यहां पर 4 brinjal है यहां पर 3 brinjal है अब देखिए 4 और 3 यहां पर लिखावा है और addition का sign है हमें add करना है 4 में 3 को अब यहां पर 4 brinjal थे तो हमने 4 लिखा यहां पर 3 brinjal है तो हमने यहां 3 लिखा और addition का sign लगाया, अब 4 बिंचल थे, तो हम यहाँ पर 4 lines को draw करेंगे, 1, 2, 3, 4, और यह 3 है, तो हम 3 lines draw करेंगे, 1, 2, 3, अब हम count करेंगे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, तो हमारा answer आया 7, हमने 4 में 3 को add किया, तो हमारा answer आया 7, इसे इस तरीके से कर सकते, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 हमारा answer आया, next example दिखें, यहाँ पर आपको आयन दिखाए दे रही है, अब हम इने count करेंगे, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, यहाँ पर 2 है, और यहाँ पर 6 है, अब देखें, यहाँ पर 2 है, तो हमने 2 लिखावा है, यहाँ पर 6 है, तो हमने 6 लिखा है, दोनों के बीच में addition का sign है, हमें add करना है, अब 2 है, तो हम 2 lines को draw करेंगे, 1, 2, यहाँ 6 है, तो हम 6 lines को draw करेंगे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, अब हम count करेंगे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, तो total हमारा जो answer आया, वो है 8, तो में जब हमने 6 को add किया, तो हमारा answer आया 8, आप इसे इस तरीके से भी देख सकते है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, total हमारा answer आया 8, अब देखें यहाँ पर यहाँ पर next example में frogs है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, यहाँ पर 6 है, 1, 2, 3, यहाँ पर 3 है, अब देखें 6 है, तो हम यहाँ पर 6 लिखाया है, यहाँ पर 3 है, तो यहाँ पर 3 लिखाया है, और addition का sign है, यानि हमें 6 में 3 को add करना है, अब यहाँ पर 6 है, तो हम यहाँ पर 6 lines draw करेंगे, 1, 2, 3 3, 4, 5, 6, यह पर 3 है तो हम 3 लाइन ज्रॉओ करेंगे 1, 2, 3, अब हम काउंट करेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, हमारा आंसर आया 9, काउंट करने पर हमारा आंसर आया 9, हमने 6 में 3 को एट किया तो हमारा आंसर आया 9, आप इस तरह के से भी देख सकते हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, देखे, 6 में 2 को हमें आड करना है यहाँ पर एडिशन का साइन आप देख सकते हैं 6 यहाँ पर 6 लेडी फिंगर थी तो हमने 6 लिखा है यहाँ पर 2 लेडी फिंगर है तो हमने 2 लिखा है तो 6 के लिए हम 6 लाइन ज्रॉओ करेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, और यहाँ पर 2 है तो हम 2 अब हम काउंट करेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 तो हम इसे इस तरीके से भी कर सकते हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 देखे हमार आंसर आया 8 हमने 6 में 2 को एड किया तो हमार आंसर आया 8 नेक्स एक्सम्पल देखे लास एक्सम्पल यहाँ पर कुछ चॉकलेस दिखाई दे रही है यहाँ प अब यहाँ पर 3 चॉकलेटी तो हम यहाँ पर 3 लिखेंगे और 3 लाइन्स को ड्रॉ करेंगे 1, 2, 3 अब देखें यहाँ पर 3 चॉकलेट है हमने यहाँ 3 लिखा है और 3 लाइन्स को हम यहाँ ड्रॉ करेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6 तो हमारा आंसर आया है 6 इसे इस तरीके से भी कर सकत हैं आप 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 हमारा अंसर आया है, so my dear kids, I hope exercise 5 is also clear to you, we will soon meet with a new topic, stay safe, stay healthy and do practice it at your home